कैसे हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। हम कर रहे हैं परीक्षाओं की तैयारी और यदि आप यह हमारा वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि आपको जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और वहां से आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मिलेंगे। आपको बता दें कि 10वीं और 12वीं दोनों बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी की जा रही है। हम लोगों ने जो है तरंग प्रकाशिकी के बारे में बातें की थी और बहुत सारे प्रश्न जो है पहले भी देख चुके हैं। इसी सिलसिले में जो है जो आखिरी बात हम लोगों ने की थी वो था अध्यारोपण का सिद्धांत। तरंगों के अध्यारोपण के सिद्धांत के बारे में बात करते करते हम थोड़ा आगे चले गए थे और हम लोगों ने प्रकाश के व्यतिकरण के बारे में बातें कर ली थी। व्यतिकरण एक बार हम लोगों को जब समझ में आ गया है तो अब हम लोग अगली बात कर सकते हैं। हम ये जानना चाहते हैं कि दो स्रोत कला संबद्ध हैं कि नहीं है। सबसे पहली बात यह है कि कला संबद्ध, कला, कला संबद्ध कला संबद्ध जो स्रोत होते हैं इनकी आवश्यक शर्तें क्या हैं। पहली शर्त है कि ये दोनों जो प्रकाश की किरणें हैं उनकी आवृत्ति, उनकी आवृत्ति कैसी होनी चाहिए, एक समान होना चाहिए। तो आवृत्ति एक समान हो, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि इनके बीच में जो पथांतर हो वो पथान, इनके बीच में जो है जो पथांतर हो वह हमेशा नियत होना चाहिए, यानी कि कांस्टेंट होना चाहिए। अब क्या होता है आप ये समझिए, क्या होता है कि प्रकाश की किरणें जो हैं उनकी उत्पत्ति का कारण ये है कि किसी नाभिक के चारों ओर घूम रहे इलेक्ट्रॉन जो है वो बाह्य ऊर्जा पा करके अपनी कक्षा से बाह्य कक्षा की ओर गति करते हैं। ऐसी स्थिति में इनकी ऊर्जा जब ज़्यादा होती है तो ये अंदर से बाहर की ओर जा रहे होते हैं, और जब यह है इनकी ऊर्जा कम होने लगती है तो ये क्या करते हैं, बाहर से वापस अंदर की ओर आते हैं और इस समय ये जो है जो अतिरिक्त ऊर्जा होती है उसको प्रकाश की किरणों के रूप में छोड़ देते हैं। अब आपको प्रकाश की उत्पत्ति के बारे में पता चल गया। तो अब हम अगली बात करेंगे कि किन्हीं भी दो परमाणुओं में ऊर्जा के जो अंतर है, जो ये जो इलेक्ट्रॉन है वो जो बाह्य ऊर्जा से आंतरिक ऊर्जा में कूद रहे हैं, तो किन्हीं भी दो परमाणुओं के बीच में जो ऊर्जा का अंतर है वह एक बराबर एक जैसा हमेशा नहीं हो सकता। और यह कहाँ असर डालता है? पथांतर पर। तो ऐसी स्थिति में जो है दो प्रकाश स्रोत जो अलग-अलग प्रकाश के स्रोत हैं वह कभी भी जो है कला संबद्ध प्रकाश स्रोत नहीं हो सकते। तो आप कैसे जानेंगे कि दो कलाबद्ध स्रोत जो है, दो स्रोत कलाबद्ध हैं कि नहीं है? तो अभी हम लोगों ने व्यतिकरण के बारे में देखा। अब व्यतिकरण जो है जो हम लोगों ने देखा हुआ है, इसमें जो है हम लोगों को एक बात समझनी चाहिए कि व्यतिकरण की सबसे महत्वपूर्ण और पहली शर्त यह है कि प्रकाश का स्रोत जो है वो कैसा होना चाहिए, कलाबद्ध होना चाहिए। दूसरा है कि एक वर्णी प्रकाश हो तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, लेकिन कलाबद्ध होना बहुत आवश्यक है। यदि प्रकाश का स्रोत कलाबद्ध नहीं है तो हमको फिर व्यतिकरण जो है वो नहीं मिलेगा। तो यदि आपको जो है व्यतिकरण दिखाई देता है तब वो जो है कलाबद्ध स्रोत है, अन्यथा नहीं है। आगे बढ़िए और यहाँ पर कलाबद्ध स्रोत किसे कहते हैं? कलाबद्ध स्रोत ऐसे स्रोतों को कहते हैं जिनकी आवृत्ति एक समान हो और जिनके बीच में एक कांस्टेंट पथांतर हो या एक नियत पथांतर हो, ऐसे स्रोतों को कलाबद्ध स्रोत कहते हैं। क्या समान तरंग दैर्ध्य के दो स्वतंत्र प्रकाश प्रका, प्रकाश स्रोत व्यतिकरण कर सकते हैं? उत्तर है नहीं, केवल कलाबद्ध स्रोत जो है वो व्यतिकरण जो है दिखाते हैं, किसी भी दो समान तरंग दैर्ध्य के प्रकाश व्यतिकरण नहीं कर सकते। अपने उत्तर को तर्क सहित पुष्टि कीजिए। तो हम लोगों ने अभी अभी परमाणु का सिद्धांत और प्रकाश की उत्पत्ति के बारे में बात की। अब यह यंग के द्विस्लिट प्रयोग में दोनों स्लिटों के दोनों को दो अलग-अलग ऐसे लैंपों से प्रकाशित किया गया है जो समान तरंग दैर्ध्य का प्रकाश उत्सर्जित करते हैं, लेकिन दो अलग स्रोत होने के कारण यह कलाबद्ध प्रकाश स्रोत नहीं है। क्या आपको व्यतिकरण पैटर्न दिखाई देगा? उत्तर है नहीं देगा। क्यों? केवल कलाबद्ध स्रोत के साथ में दिखाई देता है। आपने उत्तर का कारण लिखिए। तो हम लोगों ने उत्तर समझ लिया है। 2009 में पूछे गए प्रश्न हैं जिन्हें 2019 में दोबारा नए रूप में रिपीट किया गया था। आगे बढ़ेंगे और अब हम देखेंगे कि यंग के द्विस्लिट प्रयोग में श्वेत प्रकाश का उपयोग करने पर केवल श्वेत और अति अदीप्त फ्रिंज प्राप्त होते हैं। क्या यह कथन सत्य है और क्यों? देखिए, सबसे पहली बात यह है कि जो है हमको ये जानना चाहिए कि श्वेत प्रकाश असल में सात अलग-अलग रंगों से मिलके बना है। ये है V I B G G Y O R, ठीक है। अब इन सात रंगों से बने होने के कारण ये सातों के सातों जो है अलग-अलग आवृत्ति के होते हैं और अलग-अलग तरंग दैर्ध्य के होते हैं। जो फ्रिंज की चौड़ाई होती है एक्स, उसे हम जो है लैम्डा डी बटा स्मॉल डी इससे प्रदर्शित करते हैं। अब यदि जो है अलग-अलग प्रकाश स्रोतों का लैम्डा अलग-अलग होगा तो उनकी चौड़ाई भी अलग-अलग होगी, लेकिन जो बीच में बनने वाला जो केंद्रीय फ्रिंज होता है वह सब लोगों के लिए समान होगा, इसलिए बीच वाला केंद्रीय फ्रिंज जो है हर एक प्रकाश से परिपूर्ण होगा और यहाँ पर हमें सफेद रंग का फ्रिंज दिखाई देगा। इसके बाद में क्या होगा कि बाकी सारे प्रकाश की किरणों के लिए अलग-अलग रंगों के अलग-अलग फ्रिंज बनने लग जाएंगे। जैसे कि भाई यहाँ पर जो है अगला फ्रिंज किसी के लिए ऐसा बना, किसी के लिए ऐसा बना, किसी के लिए ऐसा बना, और ऐसी स्थिति में क्या होगा कि ये सब एक दूसरे से मिक्स हो जाएंगे और हमें यहाँ पर कोई स्पष्ट व्यतिकरण पैटर्न दिखाई नहीं देगा। ये बात समझ लेने के बाद में आपको एक ज्ञान की बात बताते हैं। यंग ने जब अपना द्विस्लिट प्रयोग किया था तब उन्होंने सूर्य के प्रकाश का उपयोग किया था। तो ये कंफ्यूजन होता तो है, लेकिन यंग ने जो ओरिजिनल साइंटिस्ट है जिन्होंने ये एक्सपेरिमेंट पहली बार खुद से सोचा और किया, उन्होंने ही सूर्य प्रकाश का उपयोग किया था। ठीक है, तो आगे का जो है प्रश्न हमारा क्या है, यंग के द्विस्लिट प्रयोग में यदि एक वर्णी प्रकाश के स्थान पर श्वेत प्रकाश का उपयोग किया जाए तो आप किस प्रकार की फ्रिंजों की प्रेक्षण की अपेक्षा कर सकते हैं और क्यों? ये चीज मैंने अभी आपको बताई। 2019, 2019 दोनों वर्षों में, मतलब दो अलग-अलग सेट में ये पूछे गए प्रश्न हैं। अगला प्रश्न देखिए, यंग के द्विस्लिट प्रयोग में फ्रिंज की चौड़ाई किन-किन बातों पर निर्भर करती है? केवल नाम लिखिए, सूत्र लिखिए पहले। सूत्र है x बराबर लैम्डा डी और बटा एक्स बटा यहाँ पर होता है स्मॉल डी, लैम्डा डी बटा स्मॉल डी। अब ये स्मॉल डी क्या है? यंग के जो है दो जो स्लिट होते हैं, दो जो दो छेद होते हैं जिसमें से प्रकाश आता है, इनके बीच की जो दूरी होती है इसे हम जो है स्मॉल डी से प्रदर्शित करते हैं। फिर जो है स्लिटों से पर्दे की जो दूरी होती है उसको हम कैपिटल डी के से प्रदर्शित करते हैं, और इसके साथ साथ जो है लैम्डा जो है वह तरंग दैर्ध्य है और फ्रिंज की जो चौड़ाई होती है उसे हम एक्स से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, तो हम लोगों ने देखा कि किस प्रकार से जो है हमको यंग्स का डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट दिखाई देता है। वैसे एक वीडियो आपको और नजर आएगा जहां पर हम यंग के डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का जो है पूरा आ, डेरिवेशन एक बार में देखेंगे। चलिए, अब यंग के द्विस्लिट उपकरणों को पानी में डुबा दिया जाए तो फ्रिंज की चौड़ाई पर क्या प्रभाव पड़ेगा? सबसे पहले देखिए कि जो है वायु या प्रकाश के जो आ, आ, अपवर्तनांक होता है वो होता है एक, लेकिन जो है पानी का अपवर्तनांक जो है वह मान लेते हैं कि एक दशमलव तीन होता है, यानी कि एक से अधिक होता है। ऐसी स्थिति में यहाँ पर जो है प्रकाश की चाल जो है सी सी बराबर न्यू लैम्डा वन और यहाँ पर जो है प्रकाश की चाल सी बराबर न्यू लैम्डा टू होगी। अब देखिए जहाँ पर जो है प्रकाश की चाल जो है अधिक है वहाँ पर जो है लैम्डा का मान भी अधिक है, और जहाँ पर प्रकाश की चाल कम हो गई वहाँ पर लैम्डा का मान भी कम हो जाएगा। मतलब पानी में डुबो दिए जाने के बाद में प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य है वह बढ़ जाता है। और इस सूत्र से हम क्या देखते हैं कि जैसे ही तरंग दैर्ध्य जो है बढ़ता है वैसे ही फ्रिंज की चौड़ाई भी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो आपको पानी में डुबोए हुए इस पूरे सेटअप में क्या मिलेगा? पानी में अच्छा कम हो जाती है, सॉरी, यहाँ पर पानी में डुबोने से तरंग दैर्ध्य कम होता है और तरंग दैर्ध्य कम होने के कारण अब स्लिटों की चौड़ाई भी कम हो जाएगी। तो ये प्रश्न 2022 में पूछा गया था, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बहुत ही लॉजिकल प्रश्न है। आगे के बहुत सारे प्रश्न हैं जिन पर हम चर्चा करते रहेंगे। तो मिलेंगे हम अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।